प्यारे बच्चों, एजुसेट प्रसारण सेवा में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। मैं सुमन, प्रवक्ता भूगोल, विद्यालय शिक्षा विभाग हरियाणा की ओर से आज आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा नौवीं सामाजिक विज्ञान में भूगोल का पाठ नंबर पाँच, जिसका शीर्षक है प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी, in English natural vegetation and wild life. बच्चों, सबसे पहले जानते हैं कि इस पाठ का उद्देश्य क्या है। तो बच्चों, भारत में पाई जाने वाली प्राकृतिक वनस्पति के प्रकार, वन्य जीवों के प्रकार, जैव विविधता, देशज व विदेशज वनस्पति, पारिस्थितिकी तंत्र, भारत में पाए जाने वाले वनों के प्रकार तथा प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवों के संरक्षण के लिए सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं की विस्तृत जानकारी हमें इस पाठ के द्वारा प्राप्त होती है। बच्चों, आपने अपने आसपास बहुत से पेड़ पौधे, जीव जंतु व पक्षियों को देखा होगा। भारत एक विशाल देश है और इसमें विभिन्न प्रकार के जीव जंतु और प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है। अगर विश्व की बात करें तो जैव विविधता के 12 प्रमुख देशों में से भारत एक प्रमुख देश है। जैव विविधता क्या है? किसी भी क्षेत्र में वनस्पति और प्राणियों की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं उसे वहाँ की जैव विविधता कहते हैं। वनस्पति एवं प्राणियों की प्रजातियां अधिक होंगी तो जैव विविधता अधिक होगी, प्रजातियां कम होंगी तो जैव विविधता भी कम होगी। भारतीय जैव विविधता की विशेषताओं को देखते हैं। भारत में लगभग सैंतालीस हजार प्रकार के विभिन्न जातियों के पौधे पाए जाते हैं, जिसके कारण भारत विश्व में दसवें और एशिया में चौथे स्थान पर है। भारत में लगभग पंद्रह हजार प्रकार के फूलों के पौधे पाए जाते हैं, जो कि विश्व में फूलों के पौधों का छः प्रतिशत है। हमारे देश में बहुत से बिना फूलों के पौधे भी पाए जाते हैं, जैसे कि फर्न, शैवाल तथा कवक आदि। भारत में नवासी हजार एटी नाइन थाउजेंड जातियों के जीव पाए जाते हैं।
देश में बारह हजार से अधिक पक्षियों की प्रजातियां पाई जाती हैं, जो कि विश्व के पक्षी प्रजातियों का तेरह प्रतिशत है। यहाँ मछलियों की 2500 प्रजातियां हैं, जो विश्व की लगभग बारह प्रतिशत हैं। भारत में विश्व के पाँच से आठ प्रतिशत तक उभयचरी, सरीसृप तथा स्तनधारी जानवर भी पाए जाते हैं। उभयचरी बच्चों वो होते हैं जो ज़मीन पर भी रह सकते हैं और जो प्राणी पानी में भी रह सकते हैं। सरीसृप होते हैं रेंग कर चलने वाले जीव, जैसे कि छिपकली या सांप। स्तनधारी वे जानवर होते हैं जो अपने बच्चों को अपना दूध पिलाते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि भारत पेड़ पौधों व प्राणियों में विविधता रखता है। आप भी अपने आसपास पाए जाने वाले प्राणियों व पेड़ पौधों की सूची बना सकते हैं। आइए अब प्राकृतिक वनस्पति और वन्य प्राणियों को विस्तार पूर्वक जानते हैं। प्राकृतिक वनस्पति क्या है? तो वह वनस्पति जो कि मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा होती है, इसमें मनुष्य का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। इसे अक्षत वनस्पति भी कहते हैं। इसलिए कृषि फसलें, फल व बागान आदि वनस्पति का भाग तो हैं, परंतु प्राकृतिक वनस्पति नहीं है। प्राकृतिक वनस्पति में भी देशज वनस्पति और विदेशज वनस्पति दो प्रकार की शामिल हैं। देशज वनस्पति कौन सी है बच्चों? जो पौधे मूल रूप से हमारे देश भारत में ही उत्पन्न हुए हैं, उन्हें हम कहेंगे देशज पौधे या देशज वनस्पति। लेकिन विदेशज वनस्पति वो वनस्पति है जो दूसरे देशों से लाकर हमारे देश में उगाए गए हों, उन पौधों को या उस वनस्पति को विदेशज वनस्पति कहते हैं। भारत में विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे व वन्य प्राणी पाए जाने का बच्चों कारण क्या है, तो उसके बारे में भी हम जानते हैं कि कुछ फैक्टर्स हैं, कुछ कारक हैं जो कि भारतीय प्राकृतिक वनस्पति और जीव जंतुओं की विविधता को प्रभावित करते हैं। वो कारक हैं नंबर एक धरातल और नंबर दो जलवायु। धरातल में भी दो कारक हैं जो कि इसकी विविधता को यानी जैव विविधता को प्रभावित करते हैं। दो कारक हैं भूभाग यानी उच्चावच और मृदा यानी मिट्टी। ऐसे ही जलवायु में तापमान, सूर्य का प्रकाश और वर्षण, ये भी प्राकृतिक वनस्पति और वन्य प्राणियों की विविधता को प्रभावित करते हैं।
कैसे करते हैं? नंबर एक, भूभाग। धरातल का स्वभाव वनस्पति को प्रभावित करता है क्योंकि पर्वत, पठार व मैदानों में अलग-अलग प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। अतः भूभाग में जितनी विभिन्नता होगी, वनस्पति में भी उतनी ही विभिन्नता पाई जाएगी। इसी प्रकार से मृदा, भारत में विभिन्न प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं जो कि विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों को जन्म देती हैं। मरुस्थल की मरुस्थल की बलुई मृदा में कंटीली झाड़ियाँ तथा डेल्टा क्षेत्रों में मैनग्रोव वन पाए जाते हैं। पर्वतों के ढलानों में जहाँ मृदा की परत गहरी होती है, वहाँ पर शंकुधारी वन पाए जाते हैं। जलवायु कैसे प्रभावित करती है? तो जलवायु में सबसे जो प्रमुख कारक है वह है तापमान। वनस्पति की विविधता तथा विशेषता तापमान और वायु की नमी पर निर्भर करती है। हिमालय पर्वत पर नीचे से ऊपर की ओर अनेक प्रकार की वनस्पति उगती है, जैसे कि जैसे नीचे ढलानों पर उष्णकटिबंधीय, इससे अधिक ऊंचाई पर जाएं तो उपोष्णकटिबंधीय और ऊपर जाने पर शीतोष्ण कटिबंधीय तथा पर्वतों की चोटी के पास अल्पाइन वनस्पति पाई जाती है। सूर्य का प्रकाश। सूर्य प्रकाश अधिक समय तक मिलने से वनस्पति जल्दी बढ़ती है और यही कारण है कि हिमालय पर्वत की दक्षिणी ढलानों पर वनस्पति उत्तरी ढलानों की अपेक्षा सघन पाई जाती है। वर्षण। भारत में वर्षा लगभग मानसून पवनों द्वारा होती है। जहाँ वर्षा अधिक होती है वहाँ वनस्पति भी सघन पाई जाती है, जैसे कि पश्चिमी घाट की पश्चिमी ढलानों पर पूर्वी ढलानों की अपेक्षा अधिक वर्षा के कारण ही वहाँ पर सघन वनस्पति पाई जाती है। बच्चों, प्राकृतिक वनस्पति एक नवीकरणीय संसाधन है और अनेक प्रकार से मनुष्य के काम भी आती है। तो कौन-कौन से काम आती है वनस्पति, आइए जानते हैं इसके बारे में। नंबर एक, वातावरण की गुणवत्ता बढ़ाने के काम आती हैं। नंबर दो, ये स्थानीय जलवायु, मृदा अपरदन तथा नदियों की धारा को नियंत्रित करते हैं। नंबर तीन, ये उद्योगों के लिए कच्चा माल प्रदान करते हैं, जैसे कि खेल का सामान, फर्नीचर या माचिस उद्योग वनों पर ही आधारित हैं। नंबर चार, ये कई समुदायों को आश्रय व आजीविका भी प्रदान करते हैं। नंबर पाँच, अपने मनोरम दृश्यों के कारण ये पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। नंबर छः, ये पवन व तापमान में संतुलन बनाते हैं तथा वर्षा लाने में भी सहायता करते हैं। नंबर सात, इनसे मृदा को जीवाश्म मिलते हैं।
जिनसे मृदा की उपजाऊ शक्ति बढ़ती है। नंबर आठ, ये वन्य प्राणियों को आश्रय भी प्रदान करते हैं। परंतु बच्चों धीरे धीरे भारत में प्राकृतिक वनस्पति घटती जा रही है। बढ़ती हुई कृषि के क्षेत्र की मांग को पूरा करने के लिए, उद्योगों के विकास के लिए, शहरी योजनाओं के लिए तथा पशुओं के चारे की व्यवस्था के लिए धीरे धीरे वनों को काटा जा रहा है। अतः वनों का क्षेत्र धीरे धीरे कम होता जा रहा है। 2003 में वनों का कुल क्षेत्रफल लगभग अड़सठ लाख वर्ग किलोमीटर था। 2001 में देखें तो वनों का कुल क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का केवल 20.5 प्रतिशत ही था। सही मायने में देखें तो भारतीय वन प्राकृतिक वनस्पति का हिस्सा नहीं है। कुछ अगम्य क्षेत्रों को छोड़ दें, जैसे कि हिमालय के कुछ भाग, मध्य भारत के कुछ भाग व मरुस्थल के कुछ भागों को छोड़ दिया जाए तो लगभग पूरे भारत के अंदर प्राकृतिक वनस्पति में मनुष्य का हस्तक्षेप हो चुका है। अतः भारतीय वन पूरी तरह से प्राकृतिक वनस्पति नहीं रह गई हैं। मनुष्य के हस्तक्षेप के कारण प्राकृतिक वनस्पति संपूर्ण या आंशिक रूप से बदल चुकी है। अब बच्चों जानते हैं पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में। तो बच्चों, किसी भी क्षेत्र के पेड़ पौधे व प्राणी आपस में तथा अपने आसपास के भौतिक पर्यावरण से अंतर संबंधित होते हैं और मिलकर एक पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं। मनुष्य भी इस पारिस्थितिकी तंत्र का अभिन्न अंग है, परंतु मनुष्य इसका हिस्सा होते हुए भी अपने लालच व स्वार्थ व विकास के नाम पर इस पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान पहुंचा रहा है। मनुष्य किस प्रकार से पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान पहुंचा रहा है? तो मनुष्य वन्य जीव और वनस्पति का अपने लाभ के लिए अत्यधिक प्रयोग करता है। वह वृक्षों को काटकर व जानवरों को मारकर पारिस्थितिकी तंत्र में असंतुलन पैदा करता है। इसी का परिणाम है कि वनस्पति व प्राणियों की अनेक प्रजातियां लुप्त हो चुकी हैं। इतना सब होने के बाद भी भारत में अनेक प्रकार की प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है, जैसे कि उष्णकटिबंधीय वर्षावन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कंटीले वन व झाड़ियाँ, पर्वतीय वन और मैनग्रोव वन। आइए जानते हैं इनको विस्तार पूर्वक। नंबर एक, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। ये वन पश्चिमी घाटों के अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, असम के ऊपरी भागों तथा तमिलनाडु के तट पर पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में 200 सेंटीमीटर वार्षिक से अधिक वर्षा और साल में कुछ समय के लिए शुष्क ऋतु पाई जाती है। इन वनों में वृक्ष जो है, उनकी ऊंचाई 60 मीटर या इससे भी अधिक होती है। ये क्षेत्र गर्म और अधिक वर्षा वाले हैं, अतः यहाँ कई प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। यहाँ की वनस्पति में वृक्ष, झाड़ियाँ व लताएँ उगती हैं और वनों में इनकी विभिन्न ऊंचाइयों से कई स्तर देखने को मिलते हैं। इन्हें सदाबहार वन भी कहते हैं क्योंकि इनमें पत्ते गिराने का समय अलग-अलग होता है, अतः ये साल भर हरे भरे रहते हैं, इसलिए इन्हें सदाबहार वन कहा जाता है। ये व्यापारिक दृष्टि से ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होते हैं क्योंकि इनकी लकड़ी कठोर होती है। प्रमुख वृक्ष हैं आबनूस, महोगनी, रोजवुड, रबड़ और सिंकोना आदि। इन वनों में हाथी, बंदर, लेमूर और हिरण आदि जानवर पाए जाते हैं। असम और पश्चिमी बंगाल के दलदली क्षेत्रों में एक सींग वाला गैंडा भी मिलता है। इन वनों में अनेक प्रकार के पक्षी, चमगादड़ तथा कई रेंगने वाले जीव भी मिलते हैं। अगला प्रकार है वनों का उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। ये भारत के बड़े क्षेत्र में फैले हुए हैं। इन्हें मानसूनी वन कहा जाता है। यहाँ 700 सेंटीमीटर से लेकर 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है। ये वन शुष्क ग्रीष्म ऋतु में 6 से 8 सप्ताह के लिए अपने पत्तों को गिरा देते हैं और इसीलिए बच्चों इनको पर्णपाती यानी पत्तों को गिराने वाले वन कहा जाता है। वर्षा के आधार पर इन वनों को दो भागों में बांटा जाता है, आर्द्र पर्णपाती वन और शुष्क पर्णपाती वन। आर्द्र पर्णपाती वन 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। सागौन का वृक्ष यहाँ मिलने वाला प्रमुख वृक्ष है। इसके अतिरिक्त बांस, साल, शीशम, चंदन, खैर, अर्जुन व सहतूत के वृक्ष भी मिलते हैं। ये व्यापारिक दृष्टि से महत्वपूर्ण वन है। ये मुख्यतः देश के पूर्वी राज्यों, हिमालय के गिरिपाद प्रदेशों, झारखंड, पश्चिमी उड़ीसा, छत्तीसगढ़ तथा पश्चिमी घाटों की पूर्वी ढलानों पर पाए जाते हैं। दूसरा प्रकार है पर्णपाती वनों का शुष्क पर्णपाती वन। ये बच्चों 70 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले स्थानों पर पाए जाते हैं। इनमें मुख्यतः सागौन, साल, पीपल तथा नीम के वृक्ष उगते हैं। इन क्षेत्रों को कृषि व पशुचारण के लिए साफ किया जा रहा है, अतः इनका क्षेत्र लगातार घटता जा रहा है। शुष्क पर्णपाती वन क्रमशः प्रायद्वीपीय पठार के कुछ भाग, उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मैदानों में पाए जाते हैं। पर्णपाती वनों के अंदर सिंह, शेर, सुअर, हिरण, हाथी व विविध प्रकार के पक्षी, छिपकली, सांप तथा कछुए पाए जाते हैं। तीसरा प्रकार है कंटीले वन व झाड़ियाँ। 70 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा वाले प्रदेशों में कंटीले वन व झाड़ियाँ पाई जाती हैं। इन वनों में आकाशिया, खजूर, यूफोरबिया तथा नागफनी आदि वृक्ष पाए जाते हैं। यहाँ के वृक्ष बिखरे हुए होते हैं। इनकी जड़ें लंबी तथा जल की तलाश में चारों ओर फैली हुई होती हैं। यहाँ की वनस्पति छोटी पत्तियों वाली या पत्तियों से विहीन होती है। इसका कारण है कि वाष्पीकरण कम से कम हो, क्योंकि बच्चों वृक्ष अपनी पत्तियों के द्वारा ही जल को वायुमंडल में छोड़ते हैं। इन जंगलों में प्राय चूहे, खरगोश, लोमड़ी, भेड़िया, शेर, सिंह, जंगली गधा, घोड़े तथा ऊंट आदि पाए जाते हैं। ये वन देश के उत्तरी पश्चिमी भागों में मुख्यतः राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तथा हरियाणा के कुछ क्षेत्रों में पाए जाते हैं। अगला है पर्वतीय वन। बच्चों, पर्वतीय प्रदेशों में ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान कम होता जाता है, अतः पर्वतों पर तलहटी से लेकर चोटी तक कई प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। जैसे कि 1000 मीटर से 2000 मीटर की ऊंचाई तक आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं, जिनकी पत्तियां चौड़ी होती हैं और इनमें ओक व चेस्टनट के वृक्षों की प्रधानता है। 1500 मीटर से लेकर 3000 मीटर की ऊंचाई के बीच शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे कि चीड़, देवदार, सिल्वर फर, स्प्रूस, सीडर आदि। ये वन प्राय हिमालय की दक्षिणी ढलानों, दक्षिणी भारत के अधिक ऊंचाई वाले भागों तथा उत्तरी पूर्वी भारत के अधिक ऊंचाई वाले भागों में पाए जाते हैं।
लगभग 3600 मीटर से अधिक ऊंचाई पर अल्पाइन वनस्पति पाई जाती है। इस वनस्पति में सिल्वर फर, जूनिफर, पाइन व बर्च आदि प्रमुख वृक्ष पाए जाते हैं। और अधिक ऊंचाई पर इन वृक्षों का आकार छोटा होने लगता है और वहाँ पर झाड़ियाँ तथा अल्पाइन घास के मैदान मिलते हैं। गुजर व बकरवाल जैसी घुमक्कड़ जातियाँ इन घास के मैदानों में अपने पशुओं को चराते हैं। हिमरेखा के निकट मोस व लीचन घास आदि टुंड्रा वनस्पति पाई जाती है। इन वनों में कश्मीरी महामृग, चित्रा हिरण, जंगली भेड़, खरगोश, तिब्बतीय बारहसिंगा, याक, हिम तेंदुआ, गिलहरी, रीछ, आईबैक्स और कहीं-कहीं लाल पांडा, घने बालों वाली भेड़ व बकरियाँ पाई जाती हैं। वनों का अगला प्रकार है मैनग्रोव वन। मैनग्रोव वन मुख्यतः तटों के आसपास ज्वार भाटा वाले स्थानों तथा नदी डेल्टाओं में पाए जाते हैं। इनमें पौधों की जड़ें पानी में डूबी रहती हैं। गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा व कावेरी नदियों के डेल्टाओं में इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में सुंदरी नामक वृक्ष पाए जाते हैं, जिनकी लकड़ी काफी मजबूत होती है। अन्य वृक्षों में नारियल, ताड़ व एंगार आदि के वृक्ष पाए जाते हैं। इन वनों में रॉयल बंगाल टाइगर प्रसिद्ध जानवर है। इसके अतिरिक्त कछुए, मगरमच्छ, घड़ियाल व कई प्रकार के सांप भी इन जंगलों में पाए जाते हैं। वन्य प्राणी हम पहले ही जान चुके हैं कि प्राकृतिक वनस्पति की तरह ही भारत में वन्य प्राणियों की भी अनेक प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ उभयचरी, सरीसृप, मछलियाँ, पक्षी व स्तनधारी जानवरों की अनेक प्रजातियाँ मिलती हैं। स्तनधारी जानवरों में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है हाथी, जो कि आसाम, कर्नाटक व केरल के उष्ण आर्द्र वनों में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त एक सींग वाला गैंडा, जो कि पश्चिमी बंगाल व असम के दलदली क्षेत्रों में पाए जाते हैं। जंगली गधे व ऊंट, जो कि कच्छ के रन तथा थार मरुस्थल में पाए जाते हैं। भारतीय भैंसा, नीलगाय, चौसिंगा, छोटा मृग तथा विभिन्न प्रजातियों के हिरण भी भारत में पाए जाते हैं। भारत विश्व का अकेला देश है जहाँ पर शेर व बाघ दोनों पाए जाते हैं। ये मुख्य रूप से गुजरात के गिर जंगल, मध्य प्रदेश तथा झारखंड के वनों में, इसके अतिरिक्त पश्चिम बंगाल के सुंदरवन डेल्टा तथा हिमालय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ये बिल्ली की प्रजाति के जानवर हैं तथा मुख्य शिकारी जानवर हैं। तेंदुआ भी बिल्ली की प्रजाति का ही एक शिकारी जानवर है। याक हिमालय पर्वत की बर्फीली पहाड़ियों पर पाया जाने वाला जानवर है। यह अपने गुच्छेदार सींगों वाला बैल जैसा जानवर है, जिसका भार एक टन के बराबर होता है। नदियों, झीलों व समुद्री क्षेत्रों में कछुए, मगरमच्छ और घड़ियाल पाए जाते हैं। घड़ियाल विश्व में केवल भारत में ही पाया जाने वाला जीव है। भारत में अनेक प्रकार के रंग बिरंगे पक्षी पाए जाते हैं, जैसे कि मोर, बत्तख, तोता, मैना, सारस तथा कबूतर इत्यादि। बच्चों, वनस्पति की तरह ही जीव जंतुओं से भी मनुष्य को अनेक प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं, जैसे कि जानवर बोझा ढोने, कृषि कार्यों के लिए तथा यातायात के रूप में मनुष्य की मदद करते हैं। दुधारू पशुओं से दूध प्राप्त होता है, मछली से पौष्टिक आहार मिलता है। बहुत से कीड़े मकोड़े फसलों, फलों व वृक्षों के परागण में मदद करते हैं और हानिकारक कीड़ों पर प्राकृतिक नियंत्रण रखते हैं। प्रत्येक प्रजाति पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन में योगदान देती है, परंतु बच्चों धीरे धीरे मनुष्य अपने लाभ व लालच के कारण इन प्रजातियों को समाप्त करता जा रहा है और हमारा पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित होता जा रहा है। लगभग तेरह हजार पादप प्रजातियां आज संकट में हैं, बीस पादप प्रजातियां विनष्ट हो चुकी हैं। ऐसे ही बहुत सी प्राणी प्रजातियां भी संकट में हैं और बहुत सी प्राणी प्रजातियां विनष्ट भी हो चुकी हैं। अतः पारिस्थितिक तंत्र को संतुलित बनाए रखने व पादप और जीव संपत्ति की सुरक्षा करने के लिए सरकार ने भी कुछ कदम उठाए हैं। इसके लिए देश में चौदह जीव मंडल निचय स्थापित किए गए हैं। इनमें से चार जीव मंडल निचय इनकी गणना विश्व के जीव मंडल निचयों में की जाती है, जिनमें नंबर एक सुंदरबन पश्चिम बंगाल में स्थित है, नंदा देवी उत्तराखंड में स्थित है, मन्नार की खाड़ी जो कि तमिलनाडु में है और नीलगिरी जो कि केरल, कर्नाटक व तमिलनाडु में स्थित है। ये चार जीवमंडल निचय विश्व के जीवमंडल निचयों में शामिल किए जाते हैं। उन्नीस बानवे में सरकार द्वारा पादप उद्यानों को वित्तीय तथा तकनीकी सहायता प्रदान करने की योजना बनाई। शेर संरक्षण, गैंडा संरक्षण, भारतीय भैंसा संरक्षण के लिए अनेक योजनाएँ बनाई गई हैं। नवासी यानी 89 राष्ट्रीय उद्यान, 49 पक्षी आश्रय स्थल और बहुत से चिड़ियाघर बनाए गए हैं। बच्चों, इस पाठ के आधार पर कुछ गृह कार्य आपको दिया जा रहा है, जिसे आप अपनी कॉपी में लिखेंगे और बच्चों याद भी करेंगे। प्रश्न नंबर एक, रबड़ का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से है? प्रश्न नंबर दो, सिंकोना के वृक्ष कितनी वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं? प्रश्न नंबर तीन, सिमलीपाल जीव मंडल निचय कौन से राज्य में स्थित है? प्रश्न नंबर चार, पारिस्थितिक तंत्र किसे कहते हैं? नंबर पाँच, जीव मंडल निचय से क्या अभिप्राय है? प्रश्न नंबर छः, सदाबहार और पर्णपाती वन में अंतर स्पष्ट कीजिए। प्रश्न नंबर सात, भारत वनस्पति जगत और प्राणी जगत की धरोहर में धनी क्यों है? मानचित्र कार्य, भारत के मानचित्र पर निम्नलिखित को दर्शाइए। नंबर एक, उष्णकटिबंधीय वर्षावन। नंबर दो, गिर राष्ट्रीय उद्यान। नंबर तीन, भरतपुर पक्षी अभयारण्य। नंबर चार, मैनग्रोव वन क्षेत्र। बच्चों, हम सबको भी प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवों के महत्व को समझना चाहिए तथा इनके संरक्षण में अपना योगदान देना चाहिए। आपसे निवेदन है कि आप भी अपने घर आंगन या घर के पास पड़ी हुई खाली जगह या फिर अपने खेतों में ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं और जीव जंतुओं की रक्षा करें। आज के इस पाठ को ध्यानपूर्वक सुनने व समझने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।